वीडियो से पहले प्लीज डिस्क्लैमर दिहान से पढ़े हलो फ्रेंड्स वेल्कें ट्यू आई एक्रिएशन आज मैं आपको मेरे बकरे कुर्बानी के और मेरे फ्रेंड खालेजबाइग के ऐसे कनक के बकरे बताने वाला हूँ ये मेरा बकरा है सद्दाम ये है मेरा बकरा सद्दाम नाम है इसका आगे ले ना फरांग ये जाही गोट फाम अकिल भाई की होम ब्रेड है आपको कलर वाइस कैसा लगा ये आप जरूर बताना मुझे एक बार माश्याला हाइड इसकी 41 के क्लोज है 40 प्लस आप कंसिडर कर सकते हो और हाँ not for sale है कुर्बानी का है मेरे और भी आपको एक खुबसर चीज और दिखाता हूँ यह है जहांगेर खालिद बाइगा के से केनेक्ट जिनका यूट्यूब चैनल है यह भी उन्होंने बच्चे से ही लिये दे माश्याला उसकी खुबसूरती देख सकते हो और चलेगा साथ में भी है इस सब हमारे कुर्बानी के बक्रे हैं आपको कौन सा बक्रा पसंद आता आप कमेंट सेक्षिन में बताए जहांगेर की जैसा यह कलर पैटर्न चेहरे में आप देख सकते हैं यह यह खसी है और इसकी ब्लेड लैन और भी अविलेबल है वह भी दिखा दो आपको जाई ग यह नसल यहाने वाल यह जहांगिर की ब्लड लाइन का बट और भी अच्छा है और बक्रे में दिखाता हूं यह भी वक्रा खालीद बैका है नूर नाम इसका वाश्याला यह हमारी होम ब्रेड है जो परसनली जो बक्रियां पर्चेस करी थी तब यह अपनी होम ब्रेड का बल बड़ा पूरा यह बच्चे से यहीं पर बढ़ा है जाही गोट फार्म की पलाई भी देख सकते हैं बखरों की फिटिंग देख लिजे ऐसा नहीं कि बखरें बड़े हैं बड़े नहीं है जैसा मैं बोलू बगली निकलना या फूर्ती में नहीं आना वो सब चीज नहीं य 93 kg पर जहांगिर है जहांगिर 93 kg पर हैं और एक बखरें आपको दो दिखाता हूं इसका नाम थोड़ा अलग रखे हम लोग ने केले कान पर जेज भी कोज़े से यह केले कान वाला है इसकी भी आप फिटिंग देखें इसा होम ब्रीड है अकील भाई की बड़ यह प्रॉप इसकी प्रॉपर चहरे में सीना कमर देख लिजेए इसकी इसकी एकी ड्रॉब है कि सिलो भोच चलता है यह वोम रीड है अकिल भाई की रकिन उन्होंने भी किसी से लिया बहुत उन्होंने शौक से पाला है और यह भी खालिद भाई का है यह है पेपर्स के इसकी जब स्राइडिंग में इसकी चमडी बहुत इदम लूस थी इसलिए इसका नाम रखा गया था पेपर्स की और शौक से अचीज है यह भी 82 83 संथिंग आ रहा है बड़ इसकी 82 पे भी आप देख से बगली अच्छी निकल गई है जिने बगली पसंद इसको पहले बूर की अमनों बूर के फर्स कोपी बोलते थे यह बूर क्रोस है इसलिए इसको इनिशल स्टेच में बूर की फर्स कापी बोलते थे बाद में से जब पर्चेस की अपना तो इसको नाम दिये सकप आपको यह कैसा लगा यह भी आप बताईए फ्रेम वाइज सब खक्ति हैं यहां पर हमकों खक्ति के शौकिन है और यह है हमारे फरान के मामुगा यह कसाई वाला माल है कसाई की दुकान से लिए दे और आज अलंदुलिल्ला 83 केजी पर है यह बखरा दात कितने हैं फरान इसके दात आज आज 83 केजी पर है यह बखरा और यह कसाई वाला माल है यह पूरे बच्पन से यहीं पर पला बढ़ा है यह जाही गूट फर्म की हम लोग अपने बखरे भी बता रहा और इवन उनकी जो पलाई है वो भी अकिल भाई का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल सद्दाम की कलर प्रिंट आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि यह लास्ट ब्रीड है जो मैंने लिया इससे पहले हो तीन साल से यह ब्रीड पे काम कर रहे तो यह कलर वाई और अच्छे कलर आ रहे थे यह लास्ट जैनिटिक्स है उनकी जो यह सल मैं कुर्बान करूंगा सद्द सब्सक्राइब कर देख लिए और भी उनके पास बच्चे अभी एविलेबल हैं नेक्स्ट यह के लिए भी तो फ्रेंट्स यह एक नगीना है हमारे कलेक्शन में माशाबला इसको नेक्स्ट यह के लिए रखे यह फिफ्टी के जी पे बरबड़ा इसको रखने का इसका आप लोग बताएं आपको क्या लगता कि तेविट पे जाएगा यह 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 नेक्स्ट यहर की कुर्बानी के लिए है फिफ्टी के जीपे है भी देखते हैं इंशाल्ला नेक्स्ट यहर तक इतना जाएगा यह